सिक्रीकंज थाना छेत्रे के बारी गाओं में बेची गए जमीन के पैसे के लेंदेन में हुए विवाद पर एक भाई ने अपने सगे भाई की पीट-पीट कर हत्या कर दी सूचना पाकर मौके पर पहुची सिक्रीकंज पुलिस ने मामले की जाज कर शव को पोस्मार्टम के लिए भेजा और आरोपी अभियुक्त सगे भाई सोनू सिंग को गरफतार कर अग्रिम कारवाई में जुट गई आपको बता दे सिक्रीकंज पाना छेतर के बारीगाउं निवसी बालेंद सिंग वा सोनू सिंग के बीच बीती राष शराप की नसे में किसी बात को लेकर विवाद हो गया सोनू सिंग ने बालेंदर को पीट-पीट कर मौत के घाट उतार दिया परीजनों की चीक पुकार सुनकर पडोसी वाग्रामीरों की भीट जुड गई स्थानी लोगों ने घटना की सूचना पुलिस को दिया सूचना मिलने पर सीओ खजनी योगेंदर कृष्ण नारायन और सिक्रीगन स्थानेदार उपेंदर मिश्रा मौके पर फोर्स सहित पहुच गया है पुलिस ने शौक को पोस्मॉटम के लिए भीजने के साथ ही हत्ते अभ्युक्त भाई सोनू सिंग को गरिफतार कर अग्रिम कारवाई में जुड गई इस संबन्द में गुरकपुन नियुस से बात करते हुए स्पी साथ पिलकुमा सिरवास्तों ने कहा पिलकुमारा क्या तोस्माग को अग्राव याज़त कराने आने का कुई आप इनको सुने पकिका आप चलेगी तरफ सेवा समाग हाँ खिता जने गई भी खान पर दोगी दोस्मारा क्या दोस्त है अगरा थोड़ी में कोई दोस्त है भाई वो तो हाँ फोड़ी कोण दोस्त भाई कितना पैसा दिने मार किया है नहीं रात किता है हां एक लाग बीस आर में रश्टी होई एक पैस आर दिये हैं और बकिया एक लाख रुपियां बात आप इन अग पकाई है कितना थे सोनु रश्टी पहीं है नहीं अगरा थे जमीनी है किसका है यहां कि पत्मी के नाम धिये घालाए गया है कि अपनि आप सोनू का है और दोनों का हिस्सा इत्वाइब करें नहीं तो यह सामने वाला नाम सुनू की नाम था और बालिंदा रहूं के नाम इस्ट्रपेंग नाम कहा है आज सुबह एक सुचना मिली थी थाना सिक्परी काई में कि बारी गाउं है वहाँ एक बाई ने अपने बड़े भाई की हत्या कर दिये किस संबन में आनद्यक्ट और शीयोख अजनी सरी पोष महाकुत लई और देखा गया तो एक जमीन का है जमीन इसका अत्यारा जो है भाई इसमें जमीन दे चाता है और दोनों में इस पैसे कर लेकर कुछ विवाद हुआ था रात में उसमें उसका प्रहार किया था जो जंडे और नुकीले उससे कुछ तांगी जो होता है उससे उसमें प्रहार किया था और उससे इसकी अत्याओ कर दिया था उस पे वाड़ी को पंचातना में बढ़के पोस्मार्टम के लिए बेजा जा रहा है अपराद पंजी कित किया गया है मुपदमा और अपित की गिरफतारी क कर दिया है